जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब, हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है, इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे, then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा, और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए याद रखिएगा आज का सेशन है हमारा buddhism से, मतलब बौद्ध धर्म से। तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड जितने प्रश्न पूछे जाते हैं और जितने प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं, उन सारे तथ्यों को आज देखेंगे। इन पर्सनालिटी को आप अच्छी तरह से जानते होंगे छात्र। ये हमारे गौतम बुद्ध जी। गौतम बुद्ध जी को ऐसे ही एशिया का ज्योतिपुंज नहीं कहा जाता। दरअसल बात ऐसी है कि ये ऐसी पर्सनालिटी है, ऐसी शख्सियत है जो एक राजकुमार का जीवन यापन करके अपना जीवन यापन किए।
लेकिन याद रखना है साथियों, ये जो है एक समय ऐसा आया जो है अपने गृह त्याग करके अपने घर को छोड़ के मंझिम प्रतिपदा मतलब मध्यम मार्गीय रास्ता अपनाते हुए जो है पूरा एशिया के ज्योतिपुंज के नाम के रूप में कहलाए। ठीक है, तो ये याद रखना है छात्रों कि ये क्या कहते हैं, इनका उद्देश्य देखें। सबसे पहले जीवन वह नहीं जो हमें मिलता है, ठीक है, याद रखिएगा, जीवन वो नहीं जो हमें मिला है, जीवन वह है जो हम बनाते हैं। इसका तात्पर्य क्या है छात्रों, इसे रखने का तात्पर्य क्या है, याद रखिएगा, जो हमें जीवन मिला है, चाहे वो कोई सी भी परिस्थिति हो, मैं अगर तुलनात्मक अध्ययन करा रहा हूँ या बता रहा हूँ कि ये राजकुमार का जीवन यापन करने के पश्चात भी जो है वो आपका एशिया के ज्योति पुंज के नाम से प्रसिद्ध हुए, तो इसका मतलब आप भी राजकुमार हैं ऐसा नहीं। किसी भी परिस्थिति में रहो, अगर आप दृढ़ संकल्पित हैं अपने उद्देश्य के प्रति, तो याद रखिएगा आपको आपका लक्ष्य ज़रूर मिलेगा। तो इसीलिए अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर लेके जाइए। मैं बार बार बोलता हूँ, ठीक है। और यहाँ क्या, यहाँ क्या बोल रहे हैं, जीवन वह है जो हम बनाते हैं। हम खुद चाहेंगे तभी हम पढ़ेंगे सारी अच्छी अच्छी चीज़ों को, सारे स्मार्ट वे पे हम स्टडी करेंगे। पेपर का आपको अभी आकलन होगा या नहीं होगा मैं बताना चाहूँगा। पेपर के क्वेश्चंस जो है कुछ एडवांस रूप में पूछे जा रहे हैं, तो इसीलिए क्वेश्चन भी जो है आपको पेचीदा दिखेंगे। तो इसीलिए निरंतरता सारी बनाए रखें और ऐसे क्वेश्चंस करें जो पूछे जा सकते हैं, है ना। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, आइए स्टार्ट करते हैं। भारत का इतिहास हमारा विषय है, यहाँ दिखाई दे रहा है, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। बौद्ध धर्म हमारा विषय है, भाग एक है आज, जिसमें हम गौतम बुद्ध के बारे में सारी चीज़ों को जानेंगे। देन उसके बाद जो एडवांस लेवल के क्वेश्चंस होते हैं वो दूसरे पार्ट में हम करेंगे। आज बेसिक से करेंगे, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि पहला बेसिक होगा, देन सेकंड जो होगा आपका एडवांस होगा, ठीक। आइए कहानी के रूप में पहले समझें। हमेशा बोलता हूँ पहले कहानी याद रखो, फिर परीक्षा उपयोगी तथ्यों को भी याद रखना है, क्योंकि मैं पहले भी बताया था कि कई बच्चों को जो है history जो है वो टिपिकल लगता है और कई बच्चों को history क्या लगता है, इंटरेस्टेड लगता है। टिपिकल किसको लगता है, जो रटने भिड़ जाता है। इंटरेस्टेड उसको लगेगा जो सारी कहानियों को अच्छी तरह से जानेगा, ठीक है। तो आइए कहानी समझते हैं कुछ इस प्रकार से कि माँ महामाया लुम्बिनी गणराज्य था, नेपाल का तराई वाला क्षेत्र, वहाँ पर नक्शे में भी जो हम इसको बनाएंगे। तो नेपाल के तराई वाले क्षेत्र में लुम्बिनी गणराज्य के क्षत्रिय वंश में जो है इनका जन्म हुआ, ठीक है। शुद्धोधन इनके पिता थे। तो जब ये गर्भ में आए तो माता महामाया को एक स्वप्न आया। कैसा स्वप्न आया? स्वप्न कुछ इस प्रकार से आया कि एक सुमेध नामक, कौन? सुमेध नामक एक बोधिसत्व इनके स्वप्न में आया और कई पुस्तकों में मिलता है कि एक हाथी रूपी जो है आपका बोधिसत्व सामने आता है और उनसे निवेदन करता है कि मुझे धरती में आपका जन्म लेना है, अंतिम जन्म लेना है, क्या मैं जन्म ले सकता हूँ आपके कोख से?
तो बिल्कुल माता महामाया ने उन्हें परमिशन दिया कि बिल्कुल आप जन्म लीजिए। और जो है आपके इनके पिता गौतम बुद्ध जी के जो पिता हैं उन्हें बताया कि मुझे ऐसा ऐसा स्वप्न आया था। और जब स्वप्न आया तो बताया शुद्धोधन जी को कि ऐसा ऐसा स्वप्न आया था। तो शुद्धोधन जी जो है वो राजा रहे, तो उन्होंने अपने पंडितों को बुलाया और उनसे शेयर किया कि ऐसा ऐसा सपना आया है। तो पंडितों ने बताया उन्हें कि आपके घर में एक पुत्र का जन्म होगा, जिसे अगर आप घर में रखेंगे तो वो एक अच्छा क्षत्रिय योग्य राजा बनेगा, लेकिन अगर उसे आप बाहर भेजेंगे तो वो कहीं ना कहीं जो है आपका सन्यासी होगा और जो है सारे विश्व में जो है वो ज्ञान बांटेगा। तो आज देख सकते हैं आप गौतम बुद्ध अपना गृह का त्याग करते हैं और पूरे विश्व में आप देखेंगे बौद्ध धर्म अच्छी तरह से जो है विद्यमान है। ठीक है, तो उसी के साथ यहाँ देख रहे हैं आप महामाया जो है आराम कर रही हैं और जो है उनको बोधिसत्व या हाथी के रूप में यहाँ प्रतीत हो रहा है। तो गर्भ की स्थिति को ही क्या कहा जाता था, क्या किस रूप से दर्शाया जाता है आपका गौतम बुद्ध के गर्भ की स्थिति को हाथी से दर्शाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये अगला है कि जब पता चला माता गौतमी को कि अब जो है उनके गर्भ में गौतम बुद्ध आ गए हैं, तो एक नियम चलता था पहले कि प्रसव के लिए महिला जो है हमेशा कहाँ जाती थी, अपने मैके जाती थी। ठीक है, अपने ससुराल से अपने कहाँ जाती थी, मैके जाती थी। तो लुम्बिनी से जब वो गुजर रही थी तो रास्ते में साल वृक्षों का बहुत बड़ा घना जंगल था, वहाँ उनको प्रसव का जो पीड़ा हुई और वहाँ जो है गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। और जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ तो हरियाली से सारा क्षेत्र जो है, लेखक बोलता है हरियाली से सारा क्षेत्र जो है मनमोहक हो गया। देन उसके बाद आगे स्टार्ट करते हैं हम अपनी कहानी, निरंतर बनाए रखते हैं। लेकिन याद रखिएगा छात्रों, कुछ समय पश्चात सात से आठ दिन के पश्चात जो है माता महामाया की मृत्यु हो गई। और जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनके पिताजी जो है उनका प्रभार संभाले और आपका उनकी मौसी ने उनका पालन पोषण किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये उसके बाद मैंने बताया कि वो अपना राजकुमार का जीवन जो है वो अपना व्यतीत कर रहे थे। उनको सारी सुख सुविधाएं यहाँ देख सकते हैं, धनुर्विद्या से लेकर सारी सुख सुविधाएं उनको प्राप्त थी, लेकिन उन्हें घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एकदम बेसिक से चलना है। कुछ वर्ष पश्चात जब गौतम बुद्ध जी आपके युवावस्था में आ गए, जवान हो गए, तो उनकी शादी हो गई। उनकी शादी जो है आपका यशोधरा से हुई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, सिर्फ बेसिक चीज़ अभी दिमाग में सेट करना है, सारी वन लाइनर फैक्ट इसके बाद आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, उसके बाद जब उनका विवाह हो गया तो विवाह के पश्चात जो है वो अपने पिताजी से जिद करे, शुद्धोधन जी से जिद किए अपने पिताजी से कि मुझे जो है आपका प्रजा को देखना है, मुझे भी जो है प्रशासन देखना है, मैं एक समय प्रशासन करूँगा तो मुझे देखें देखने को तो मिले कि मेरी जो प्रजा है वो किस प्रकार से है। वो साथ में निकले, अपने साथ मतलब अपने <clears throat> घोड़े चलाने वाले के साथ निकले। सारे चीज़ बताऊँ, घोड़े का नाम क्या था आपका, जो राइडर है उसका नाम क्या था, ये सारी चीज़ें बताऊंगा। उसके पश्चात एक व्यक्ति उन्हें दिखाई दिखा। चार चीज़ों को देख के उनका हृदय परिवर्तन हो गया। अब कैसे हुआ, देखो समझो इसे। सबसे पहले याद रखिएगा, उनका हृदय परिवर्तन हुआ जब वो एक बूढ़े व्यक्ति को देखे। ठीक है, यहाँ दिखाई दे रहे होंगे, एक बूढ़ा व्यक्ति यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। इस प्रकार से बूढ़े व्यक्ति वृद्ध व्यक्तियों को देखे और कहने लगे कि ए चलाने, गाड़ी चलाने वाले, ये बताओ मुझे, अभी सिर्फ और सिर्फ ये कहानी बता रहा हूँ, परीक्षा उपयोगी तथ्य याद कराने का गारंटी मेरा है। ठीक है, अभी यहाँ बताते जाऊंगा, सारा चीज़ मिक्स हो जाएगा जिससे कहानी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो इसे फॉलो करते हुए आराम से। सबसे पहले उन्होंने किसे देखा, एक वृद्ध व्यक्ति को देखा। जब वृद्ध व्यक्ति को देखा तो उन्होंने इशारा किया कि बताइए गाड़ी चलाने वाले, ये शख्स क्या है और क्यों चल रहा है ऐसे। तो गाड़ी चलाने वाला बोलता है, बैलगाड़ी चलाने वाला या आपका घोड़ा चलाने वाला ये कहता है कि एक समय सबको क्या होना है, बूढ़ा होना है और आपका ये संसार का सत्य है। ठीक है, तो उसके पश्चात फिर उनकी नज़र पड़ी किसमें, एक बीमार पे पड़ी नज़र। ठीक है, यहाँ दिखाई दे रहा है बीमार। ठीक, उसके बाद यहाँ उनकी नज़र पड़ी एक बीमार पे। ठीक है, इस प्रकार से देख सकते हैं। ठीक, जब बीमार पे एक नज़र पड़ी तो देखिए वो भी लाचार था, तो बोले वो क्या है, तो बोले जीवन में जो है बहुत सारे कष्ट आते हैं, तो कष्ट पे जो है व्यक्ति को रहना पड़ता है, इस प्रकार से बताया। तो फिर से उनका हृदय लगा कि भाई अरे मैं भी एक समय में बूढ़ा होऊंगा, मुझे भी बीमारी होगी किसी न किसी प्रकार की। ठीक है, उसके पश्चात उनकी नज़र पड़ी एक मृत व्यक्ति पे। किस पे नज़र पड़ी, एक मृत व्यक्ति पे पड़ी जो कि आपका काठी में ले जाया जा रहा था। यहाँ तो वो मृत व्यक्ति पड़ा हुआ है, तो वो देखे कि वो क्या है। तो उन्होंने बताया गाड़ी चलाने वाले ने कि जो व्यक्ति है वो मर चुका है, वो दुनिया का त्याग कर चुका है। तो उनके दिमाग में एक चीज़ बैठा कि सारी चीज़ें जो हैं वो तो एक प्रकार से दुख ही है, क्योंकि गौतम बुद्ध का सिद्धांत है सब्बम दुखम। ठीक है, तो उसके पश्चात यहाँ एक योगी व्यक्ति दिखा जो कि साधना में चुपचाप बैठा हुआ था। बोले वो व्यक्ति क्या है, तो बोले उसको संसार से कोई मत नहीं, मतलब नहीं है, वो अपनी साधना में बैठा हुआ है और जो है भिक्षा मांग के अपने जीवन यापन करता है और फिर से वैसी परिस्थिति में बैठ जाता है। तो उनका जो है यहाँ देखने से उनका क्या हो गया, हृदय परिवर्तित हो गया। अब वो वापस आए, आइए आगे बढ़ते हैं। अब वो वापस आए, वापस आने के पश्चात उनका पुत्र हो चुका था जिसका नाम था राहुल। पुत्र हो चुका था उनका, तो वो देखे उनका जो है बच्चे को अपने गोद में रखा, बोला कि अब मैं निकलता हूँ। अब वो घर से गृह का त्याग कर दिए। तो घोड़े से प्रदर्शित किया जाता है उनके गृह त्याग को, ठीक है, जिसे क्या कहा कहा जाता है आपका महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। तो आपका उन्होंने जो है अपनी शाखा काटी और आपका निकल गए आपका जंगल की ओर, ठीक है। देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो उन्हें वो सीधा किसके पास जाते हैं, अलार कलाम के पास। अलार कलाम के पास उन्होंने जो है कुछ दर्शन का, मैं बताऊंगा सारी चीज़ें डिटेल में है, लेकिन दर्शन मैंने आपको बताया था इससे पहले, दर्शन शास्त्र से क्वेश्चन कराए इससे सेशन से पहले, तो कुछ दर्शन के इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। अब जब ज्ञान की प्राप्ति हुई इन्हें, तो याद रखना है कि इस सत्र में, इस समय पे याद रखना है कि उन्हें मज़ा नहीं आया। बोले ठीक है, दर्शन सिखा रहे हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन मुझे और सोचना है और स्मरण करना है और जो है चिंतन करना है। तो वो जो है कुछ दिन जो है आपका शिक्षा प्राप्त किए, देन उसके बाद फिर निकल गए। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपका उन्हें मिले कुछ साथी। उसके बाद उन्हें कौन मिले? कुछ साथी मिले जो कि कौटिल्य या कौटिल्य के एवं उनके साथी के रूप में आपको देखने को मिलेगा। आगे मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा मैं, ठीक है। तो उनको कुछ साथी मिले, उनके साथ वो तपस्या करना प्रारंभ कर दिए, ठीक है। आराम से वो तपस्या करने लगे, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके पश्चात कुछ समय पश्चात, कुछ समय पश्चात तपस्या करते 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 कुछ कुछ घटनाएं हुई जिसे याद रखने योग्य नहीं है, परीक्षा उपयोगी, ज़्यादा डिटेलिंग में जो है हम सही डिटेलिंग में जा रहे हैं, एक चीज़ याद रखिएगा। तो फिर बोधि वृक्ष के नीचे उन्हें क्या हुआ, ज्ञान की प्राप्ति हुई। फिर सारनाथ में उन्हें सबसे पहले क्या दिया, अपना प्रवचन दिया उन्हीं साथियों के साथ जिनके साथियों के साथ उन्हें तप करना, जिनके साथ वो तप करना प्रारंभ किए थे, ठीक है। तो उन्हें उपदेश दिया जिसे ही क्या कहा गया आपका धर्मचक्र प्रवर्तन। इतना कहानी सेट हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। चलो अब आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद धीरे धीरे बहुत सारी सभाएं होने लग गई जिसमें जो है आपका उन्होंने मतलब अपना प्रवचन देना प्रारंभ किया, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं, छोटा सा कहानी याद रखना है, ठीक है। ये जो है आपका याद रखिएगा, एक शिष्य था इनका आनंद। आनंद की वजह से जो है आपका कौन आने, महिलाओं का प्रवेश जो है बौद्ध धर्म में प्रारंभ हो गया। प्रथम चरण में बौद्ध धर्म में महिलाओं का प्रवेश नहीं था, लेकिन आनंद के कहने पे महिलाओं का प्रवेश हुआ और आपका बौद्ध धर्म जारी रहा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। ऐसा कोई विशेष कर नहीं है कि महिलाओं के प्रवेश से ही खंडन हुआ, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अच्छी पुस्तकें अगर पढ़ेंगे आप तो बिल्कुल किसी प्रकार से वैचारिक नहीं होंगे कि महिलाएं आई तभी जो है खंडन हुआ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये बस बात बोलने वाली, ठीक है। तो बोलने पे हमें रहना नहीं है, परीक्षा निकालना है भाई, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो है आपका गौतम बुद्ध का क्या हो गया, मृत्यु हो गई आपका उत्तर प्रदेश में कुशीनगर में, ठीक है। पहले आपका मैंने पढ़ाया था, जो आपका भूगोल का जो क्लास था उसमें मैंने बताया था कुशीनगर जो कहाँ स्थित है आपका उत्तर प्रदेश में, वहाँ इनकी मृत्यु हो गई। देन आगे बढ़ते हैं, आइए। यहाँ से प्राप्त होता है हमारी फैक्चुअल थिंकिंग। मैंने क्या बताया सबसे पहले कि आपका साल वन के वृक्ष, वृक्ष मतलब साल वन के वन में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। अब वो समय कौन सा था, तो समय था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व वैशाख पूर्णिमा, जहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। पहला फैक्ट ये याद रखना है। पहले क्या बताया मैंने कि वैशाख पूर्णिमा में आपका पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में आपका गौतम बुद्ध का जन्म हुआ। प्रतीक क्या बताया जाता है जन्म का? कमल का पुष्प, ठीक है, कमल का पुष्प। जैसे बताया कि जब वो गर्भ में थे तो उनको किससे दर्शाया जाता था? हाथी से दर्शाया जाता था। अब जो है उनका जो जन्म हो गया तो उसे कमल के रूप में दर्शाया जाता है, ठीक है। यहाँ जो है सांड जो है आपका इसे, इससे भी दर्शाया जाता है, लेकिन ये अपवादी था, ठीक है, इसे याद नहीं रखना है, ठीक। उसके बाद मृत्यु कब हुई? 80 वर्ष की उम्र में, 80 वर्ष की अवस्था में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। इस प्रकार याद रखना है। जन्म स्थान कहाँ है? मैंने बताया नेपाल के तराई वाले क्षेत्र में लुम्बिनी गणराज्य में आपका इनका जन्म हुआ। कपिल वस्तु गणराज्य भी कहा जाता था, ठीक है, इसे इस प्रकार से याद रखना है। देन उसके बाद निर्वाण स्थल कुशीनगर, कुशीनगर हो गए, कुशीनारा नहीं है तो पूर्वी उत्तर प्रदेश निर्वाण स्थल, मतलब कि यहाँ से जो है आपका इन्होंने निर्वाण की प्राप्ति की, मतलब महापरिनिर्वाण इनका यहाँ हुआ। तो निर्वाण से तात्पर्य है महापरिनिर्वाण, लिख लीजिएगा, महापरिनिर्वाण जो है आपका गौतम बुद्ध की मृत्यु का समय था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देख सकते हैं आप परिचय, और कैसा कैसा परिचय है यहाँ। मूल नाम था इनका सिद्धार्थ, यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। और शाक्य क्षत्रिय कुल के ये थे, ठीक है, क्रम लिखा गया, ये सब नहीं याद रखना है। शाक्य क्षत्रिय थे, शाक्य गणराज्य, शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। पिता का नाम शुद्धोधन, जैसे कि बताया मैंने, ठीक है। शाक्य गणराज के मुखिया थे, ये बताया मैं, ये राजा थे और ये राजकुमार थे, इस टाइप के तथ्य याद रखना है। माता का नाम महामाया बताया मैंने, ठीक है, महामाया जो कि कोलीय वंश की थी, याद रखना है। पालन करने वाली माता महाप्रता प्रजापति गौतमी थी, जो कि इनका पालन की, क्योंकि गौतम बुद्ध की माता का माता की मृत्यु जो है सात से आठ दिन के भीतर हो गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए इनकी पत्नी का नाम यशोधरा मैंने बताया, ठीक है, शाक्यवंशी थी, इसी प्रकार के तथ्य पूछे जाते हैं। अन्य नाम क्या था? बिंबा, गोपा और मुकुंछा नाम था इनका, ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं, ये याद रख भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। पुत्र का नाम राहुल था, ठीक है, बताया मैंने आपको, ठीक है। गृह त्याग कब की? उनतीस वर्ष की उम्र में महाभिनिष्क्रमण, क्या कहा जाता है आपका गृह त्याग को? महाभिनिष्क्रमण, जिसे कि घोड़े से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। ज्ञान की प्राप्ति छह वर्ष की तपस्या के पश्चात, कहाँ ज्ञान की प्राप्ति हुई? पैंतीस वर्ष की उम्र में आपका निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे इनकी आपको आपका बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हो गई। इस प्रकार के तथ्य याद रखना, पहले कहानी याद रखना है, देन परीक्षा उपयोगी तथ्य को याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देख सकते हैं प्रतीक चिन्ह कौन कौन से हैं इनके, ठीक है। पीपल वृक्ष का जो है प्रतीक चिन्ह किसके रूप में याद रखना है? ज्ञान की प्राप्ति के लिए, ठीक है। ज्ञान की प्राप्ति के लिए पीपल वृक्ष का प्रतीक चिन्ह याद रखना है, वो स्लाइड इधर आ गई है, इस प्रकार याद रखना। तपोस्थल क्या रहा है? बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। धर्म चक्र प्रवर्तन बताया मैंने, कौटिल्य एवं उनके साथी के साथ जो है सारनाथ में उनमें सबसे पहले जो है अपना प्रवचन दिया, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब जो है बुद्ध के जीवन के संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक चिन्ह, ठीक है, प्रतीक चिन्ह से ही प्रश्न बहुत कुछ पूछा जाता है, ठीक है। घटना और प्रतीक, जन्म को कमल एवं सांड, सांड याद भी नहीं रखेंगे कोई दिक्कत नहीं। गृह त्याग को घोड़ा कहते हैं। ज्ञान जो है पीपल वृक्ष के नीचे, निर्वाण पद चिन्ह को निर्वाण कहा जाता है। मृत्यु को स्तूप के मतलब आपका जो मृत्यु है स्तूप के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। प्रथम प्रवचन जो है आपका चक्र मतलब धर्म चक्र प्रवर्तन जिसको मैंने कहा था चक्र रूप के रूप में जो है प्रदर्शित किया जाता है। देन उसके बाद सारथी, सारथी मतलब जो घोड़ा चलाने वाला क्या नाम था, चन्ना था, चाण नाम था, ठीक है, जो मैं बताया कि जिससे पूछते थे वो कि भाई वो वृद्ध आदमी क्यों ऐसा चल रहा है, ठीक है, तो वो बताता था कि वृद्ध आदमी जो चल रहा है एक दिन सभी को वृद्ध होना है, ये संसार का सत्य है, ठीक है। अभी सिर्फ और सिर्फ बेसिक याद रखना है, एडवांस जो है सेकंड पार्ट में होगा, ठीक है। तो सारे बच्चे इसे देख रहे हैं तो बेसिक्स भी लाना जो है हमारे लिए अनिवार्य है। यहाँ देखिए घोड़ा जो था उसका नाम क्या था, कांथक था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ देखिए बौद्ध धर्म के सिद्धांत, ठीक है, इतने दूर से ही हमें प्रश्न करना है आज के सेशन में। बौद्ध धर्म के सिद्धांत क्या है, धम, आपका बुद्ध धम्म एवं संघ, ये पहला सिद्धांत है हमारा जिसे त्रिरत्न कहा जाता है। अगर बोला जाएगा कि बौद्ध धर्म के केवल त्रिरत्न क्या है तो बुद्ध धम्म और संघ, ठीक है। उसके बाद याद रखना है संसार दुखों के संबंध में चार आर्य सद, गौतम बुद्ध जी जो है वो हमेशा कहते थे सब्बम दुखम, तो सब-, सब्बम दुखम क्यों है, तो याद रखिएगा दुख, ठीक है। सबसे पहले याद रखिएगा सारी चीज़ क्या है, दुख है, और दुख किस क्या किस चीज़ के लिए है, इच्छा है तो दुख है। याद रखिएगा सबसे बड़ा कारण अगर देखा जाए तो इच्छा पे निर्धारित है, इच्छा है तो क्या है आपका दुख है, और दुख समुदाय, उस दुख का कोई ना कोई कारण है, ठीक है। फिर उसके बाद बोलते हैं दुख निरोध, दुख, दुख निरोध मतलब दुख का निरोध किया जा सकता है, उस जो है उस जो कारण है उसका जो है क्या किया जा सकता है, सॉल्यूशन किया जा सकता है, उसको उसका निपटारा किया जा सकता है। देन उसके बाद ये कहे दुख निरोधगामी प्रतिपदा, मतलब इसका तात्पर्य है कि आपका इसके लिए अष्टांगिक मार्ग उपयोग किया जाता है, किया जाता है। मतलब अगर अष्टांगिक मार्ग का उपयोग किया जाए तो आपका दुख निरोधगामी प्रतिपदा से आपका इसे कंपेयर किया जाता है। इस प्रकार से याद रख सकते हैं, आसान भाषा में समझें तो दुख निरोधी प्र-, दुख निरोधीगामी प्रतिपदा जो है वो आपका अष्टांगिक मार्ग से संबंधित है। अष्टांगिक मार्ग का क्वेश्चन जो सारी डिटेलिंग्स है जो आगे में हम करने वाले हैं, ये बेसिक है तो सारी चीज़ों को बेसिक चीज़ों को देखेंगे हम इसमें, है ना। आइए स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट होगा क्वेश्चंस, ठीक। क्वेश्चन पहला है हमारा, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म तुरंत आंसर लगाइए, मैंने बताया पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक दो है, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? मैंने बताया महामाया, माता महामाया जो है वो आपका कोलीय वंश से संबंधित थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला प्रश्न है, बुद्ध के जीवन में किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? ठीक है, महाभिनिष्क्रमण किसे कहा जाएगा? गृह त्याग को कहा जाएगा। महा आपका धर्म चक्र प्रवर्तन किसे कहा जाएगा? जब वो सारनाथ में सब कोई को क्या दिए थे, पहला ज्ञान दिए थे, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, उनका गृह त्याग, ठीक है, ठीक है। महापरिनिर्वाण मतलब उनकी मृत्यु हो गई, उनका जन्म को किससे दर्शाया जाता है आपका, आपका हाथी के चिन्ह से दर्शाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रबोधन मतलब कि वो जब ज्ञान मतलब आपका धर्म जब वो ज्ञान दिए थे सारनाथ में जी, उसको क्या बोलेंगे? आपका धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। <clears throat> प्रश्न क्रमांक चार है, निम्न में से कौन सा नाम बुद्ध का दूसरा नाम है? ठीक है, तो पार्थ, प्रच्छन्न, मिहिर, गुडाकेश, कोई सा नाम नहीं है उनका, याद रखिएगा इन्हें शाक्य मुनि के नाम से जाना जाता है। तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछेगा, इसलिए सारे तथ्यों को याद रखना जरूरी है हमें। शाक्य मुनि में बोला तो याद रखना है, ये तथ्य पूछे जा सकते हैं। तो शाक्य मुनि याद रखना है, गौतम बुद्ध जी का नाम है। और आपका दूसरा नाम है सिद्धार्थ, उनका जो है आपका पहले का नाम है, मतलब जन्म जब हुआ उनके माता पिता द्वारा रखा गया नाम। उसके पश्चात याद रखना है आपका शाक्य मुनि जो है उन्हें कहा जाता था, ठीक है। अगला है हमें हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राजा के एक अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि, ये देखो दिख रहा है, शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। याद रखिएगा अशोक के जो है आपके स्तंभ से पता चलता है कि आपका शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये अगला है हमारा महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? महापरिनिर्वाण मतलब कि जब आपका उनकी मृत्यु हुई, कहाँ हुई? तो याद रखिएगा कुशीनगर में उनकी मृत्यु हुई, ठीक है। आगे बढ़िए, लुम्बिनी में उनका जन्म हुआ था, बोध गया में उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? याद रखिएगा जब उनकी मृत्यु होने वाली थी कुछ समय में, तो उन्होंने सुभद्र नाम के व्यक्ति को अपना सबसे आखिरी जो है प्रवचन दिया था, ज्ञान दिया था। तो सुभद्र जो है उसका आंसर होगा, ठीक है। आनंद जो था उनका शिष्य था, ठीक है। इनके बारे में कहानी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अलार कलाम कौन थे? तो याद रखिएगा अलार कलाम जो थे आपका दिख रहे हैं बुद्ध के एक शिष्य थे, एक प्रतिष्ठित बौद्ध भिक्षु थे, बुद्धकालीन एक शासक थे, बुद्ध के एक गुरु थे। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बुद्ध के एक गुरु थे, हमने विजुलाइज किया था इससे पहले। अगला है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो सारनाथ में दिया था, दिया होगा देखो, ठीक है। तो याद रखिएगा सारनाथ में उन्हें सबसे पहले अपना धर्म चक्र प्रवर्तन दिया था। देखो कितनी सारी परीक्षाओं में पूछा गया। आगे बढ़े, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे, याद रखिएगा सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे, याद रखना है हमें। सबसे ज्यादा उपदेश जो किसमें दिए थे? श्रावस्ती में दिए थे। अगर कहेगा कि सबसे पहला उपदेश कहाँ दिया गया था तो आपका सारनाथ में, और सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिया गया था तो आपका याद रखिएगा श्रावस्ती में, ठीक है, जो कि मगध साम्राज्य की एक राजधानी रही है, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। उसके बाद है आपका प्रश्न क्रमांक ग्यारह, बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंधित चार संस्था स्थानों का नीचे उल्लेख है, यह दो स्तंभों में, ठीक है, इस प्रकार से जोड़ना है, ठीक है। जन्म कहाँ हुआ तो याद रखना है जन्म कहाँ हुआ है आपका लुम्बिनी में हुआ है। तो फर्स्ट का क्या हो जाएगा थर्ड, मैं हमेशा बोलता हूँ ऐसे सॉल्व करना है, तो फर्स्ट का थर्ड यहीं दिख रहा है बस, तो यही होगा, ठीक है। ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुआ इनको, तो बोध गया में हुआ, ठीक है। प्रथम प्रवचन कहाँ दिए, तो सारनाथ में दिए। निधन कहाँ हुआ, कुशीनगर में हुआ, तो ये जो होगा इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद है सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए, उसी प्रकार का है आपका प्रश्न, ठीक है। तो जन्म तो जन्म क्या होगा आपका? बोधि वृक्ष, धर्मचक्र प्रवर्तन, घोड़ा या कमल। तो याद रखिएगा जन्म को कैसे दर्शाया जाता है? कमल से दर्शाया जाता है। इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। मैंने बोला प्रश्न में सारी चीज़ें आपको क्लियर होगी। तो गौतम बुद्ध का जन्म किस किससे प्रदर्शित किया जाता है? कमल से प्रदर्शित किया जाता है। प्रथम प्रवचन, प्रवर्तन को क्या, प्रवचन को क्या कहा जाएगा? तो आपका धर्म चक्र प्रवर्तन। बार बार बता रहा हूँ, धर्म चक्र प्रवर्तन कैसे कहा जाएगा? प्रथम प्रवचन को कहा जाएगा, ठीक है। महाबोधि, तो महाबोधि से आशा है आपका बोधि वृक्ष, ठीक है। महाबोधि मतलब ज्ञान की प्राप्ति हुई, उसे क्या कहा जाता है आपका? महाबोधि। फिर उसके बाद त्याग है, त्याग को क्या कहा जाएगा? घोड़े से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है। आगे बढ़ते तो कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा? ए का फोर हो जाएगा, तो ए का फोर दो जगह दिख रहा है, ठीक है। फिर बी का क्या है? टू है, बी का टू यहाँ दिखाई दे रहा है, तो ये हो गया आंसर इसका। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका वैशाली में जो है आपका क्या किया गया, आपका स्त्रियों को अनुमति दी गई, प्रवेश की अनुमति प्रदान हुई। दरअसल ये किसके नेतृत्व में हुआ? आपका आनंद के नेतृत्व में हुआ, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना, दिखाई तो दे रहा है ना। अब आनंद के बारे में कहानी सुने। आनंद जो थे वो बौद्ध गौतम बुद्ध जी का मैंने कहानी जो पढ़ा है उससे आपको रिलेट कर रहा हूँ, जिससे कि याद रहेगा कि आपका सबसे पहले महिलाओं को कब प्रवेश दिया गया, तो आपका किसमें किया गया? वैशाली में। तो कैसे याद रखना है इसे? आनंद जो थे वो आपके गौतम बुद्ध के बहुत ही प्रिय शिष्य माने जाते थे। अब ये प्रिय शिष्य से पहले गौतम बुद्ध के विरोधी थे। कौन? आपका आनंद। तो इससे कहानी याद रखना है हमें, प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अगर समझे तो छात्रों समझने योग्य बातें हैं, ठीक। तो समझना इसीलिए बहुत ज़रूरी है सारी चीज़ों को वर्तमान की परिस्थिति के अनुसार, चाहे ये आपके जीवन में होता है या नहीं होता है। हुआ ये कि आनंद जो है वो क्या कर रहे थे? विरोध करते थे हमेशा, गौतम बुद्ध जी को कुछ भी इधर उधर बातें करते थे, ठीक है। ये कहानी है एक प्रकार की। तो एक दिन क्या हुआ, गौतम बुद्ध जी बोले आने दो उन्हें मुझे मेरे पास। उसके बाद बोले बताइए क्या समस्या है आपकी। गौतम बुद्ध जी बोले आनंद से। तो आनंद बोले कि मुझे जो है आपको बहुत ही उल्टा सीधा बोलने का मन है। तो बोले बोलिए। वो बैठ के लगातार कंटिन्यू जो है बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं और आपका थक गए। उसके बाद गौतम बुद्ध जी ने पूछा हो गया? तो बोले हाँ हो गया, लेकिन आपको इससे फ़र्क क्यों नहीं पड़ा? बात है फ़र्क पड़ने की, आपको इससे फ़र्क क्यों नहीं पड़ा? तो फिर गौतम बुद्ध जी ने कहा कि एक बात बताओ आनंद, अगर तुम किसी प्रिय के लिए अपने कुछ तोहफा लेके जा रहे हो या कुछ भेंट लेके जा रहे हो, तो ये बताओ वो भेंट जो है वो अगर एक्सेप्ट ना करे, वो उसे ना ले, तो आपके दिल में क्या बीतेगी, ठीक है। तो बोले कि मुझे बुरा लगेगा, ठीक है, ओके, ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये बताओ कि वो भेंट अगर आप नहीं लिए तो वो किसका होगा? तो उन्होंने कहा मेरा ही हो जाएगा, वो मैं ही रखूँगा अपने पास उसको, ठीक है, फेंकूंगा थोड़ी ना, ऐसे करके। तो कीमत लगाया हूँ, पैसा दिया हूँ उसके लिए भेंट ले जाने के लिए। तो बस बात वही है, कि आपने जितना भी कुछ मेरे को बोला और आप कह रहे हैं कि आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, मैंने आपसे उसे नहीं लिया। तो याद रखिएगा, जितना भी अप एंड डाउन्स आ जाए लाइफ में प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता के दौरान, चाहे कोई भी कुछ भी बोले, हमें उसको अपने हृदय में या अपने जीवन यापन में उसे नहीं रखना है। हमें अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखनी है। और इससे ये पता चलता है कि ऐसे ही गौतम बुद्ध जी को है एशिया का ज्योतिपुंज नहीं कहा जाता है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या है? तो मैंने बताया बुद्ध धम्म संघ दिखाई दे रहा होगा कहीं, त्रिपिटक, शील समाधि, बुद्ध धम्म संघ। ठीक है, आंसर होगा इसका। आगे बढ़ते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ स्थित है? तो आपका राजगिरी में स्थित है, याद रखिएगा राजगीर। ठीक है, मगध साम्राज्य की सबसे पहली राजधानी राजगिरी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं आइए। निम्नलिखित में से किसे एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है? आंसर लगाओ। ठीक है, महात्मा गांधी को नहीं, महात्मा बुद्ध जी को। ठीक है, महात्मा गांधी जी को तो महात्मा की उपाधि मिली है ना। ठीक है, अब यहाँ जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका आंसर जो है बहुत सारे बच्चों ने बहुत अच्छा आंसर दिया है। यहाँ देख सकते हैं, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम किसमें है? तो अथर्ववेद में प्राप्त होता है। ठीक है, इसमें मैंने बताया था कि अथर्ववेद में ज्ञान, आयुर्वेद का ज्ञान मिलता है, लेकिन आयुर्वेद जो किसका उपयोग आपका उपवेद है तो ऋग्वेद का उपवेद है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ दिखाई दे रहा है आज का प्रश्न, भारत के पहले जिस मानव प्रतिमाओं का पूजा किया गया था वह थी, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना है। इसी के साथ छात्रों इजाज़त चाहूँगा और मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि लास्ट के क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दें। ओके, तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, धन्यवाद।